हलो वीवर्स आप दीख रहे हैं प्रभात एक्जाम का यूट्यूब चानल और हम आपके लिलाए है गवर्नर्ट जनरल ओप इंडिया सीरीज की एक विशेश रंखला जो आपको भारत के पहले गवर्नर्ट जनरल से लेकर आखरी गवर्नर्ट जनरल की बारे में सभी जैसे भारत की गवर्नर्ट जनरल की फिहरिस्त में कौन-कौन से नाम शामल है उनकी क्या उपलबधिया थी और उन्होंने क्या प्रमुक सुधार किये ये विशे आपको आई इस परिक्षा के सामाने ग्यान एवं आधुनिक भारत की इतिहास के अनुभाग के प्रशनों को हल करने में मदद करेगा इसके अलावा UPPSC, MPPSC, BPSC और RPSC में प्रमुक तौर पर प्रतियेक वर्ष, प्री और मेंस की परिक्षा में इसी टॉपिक से प्रशन पूछे जाते हैं इसके बाद भारत के गवर्नर जन्रल के रूप में लौड विल्लियम बेनितिक की न्युकती ने भारत में ब्रिटिश शासन के इतिहास में एक नए युक्की शुरुवात की वे 1828 से 1835 तक भारत में गवर्नर जनरल के रूप में बने रहे बेनेटिक शान्ती, अनुशासन और अर्थ व्यवस्था का व्यक्ती था वे एक उदार सुधारवादी थे जिन्होंने इंगलेंड के सुधारान दोलन में सक्रिय भाग लिया शान्ती बहाली और सुधार के कारक्रम में उनका द्रडविश्वास था यूलोगिस्टिक भाषा में मैकॉले ने उसे समझाते हुए कहा बेनेटिक ने ब्रिटिश स्वतंतरता की भावना को प्राक्च डिपॉर्डिस्म में बदल दिया जो कभी नहीं भूले कि सरकार का अंत शासितों का कल्यान है लॉर्ड बेनेटिक एक महान सुधा रख थे वे पहले गवर्नर जनरल थे जो भारतिय लोगों के प्रती सहानु भूती रखते थे और भारतियों की कटनाईयों को दूर करने का प्रयास भी करते थे कॉर्ड वॉलेस के बाद ये गवर्नर जनरल लॉर्ड विलियम बेनेटिक ही थे जिन्होंने नए प्रशासनिक सुधारों पर ध्यान दिया और प्रशासन के शेत्र में कुछ बदलाव किये उन्होंने कंपनी की सेवा में भारतियों को न्युक्त करने की प्रथा शुरू की कॉर्ड वॉलिस ने भारतियों को प्रशासनिक सेवा में न्युक्त करना बंद कर दिया था क्योंकि वे भारतियों के चरित्र, शमता और अखंडता के बारे में कम राय रखते थे इसलिए उन्होंने यूरोपिय लोगों के लिए सभी उच्च पदों को आरक्षित करने की मांगी। इससे भारतिय बहुत नाराज हो गए, लिकिन बेनेटिक ने शासक और शासन के बीच घनिस्ट संपर्क स्थापित करने के लिए उस नीती को छोड़ दिया। इसलिए बेनेटिक ने भारतियों को सरकारी सिवा में नियुक्त किया। अब शिक्षित भारतियों को भी इप्ति मैजिस्ट्रेट और इप्ति कलेक्टर के पद पर नियुक्त किया गया था। इस प्रकार बेनेटिक ने सरकारी सेवा के भारती गरण के दिशा में एको लेखनीय कर्णम उठाया। बेनेटिक ने उत्तर पक्षिमी प्रांत में भूराजस्व समझोता किया था। दस साल पूरे करने के लिए इसका सिधान्त तीस वर्षों के लिए एक अर्धस्थाई निपतान था, जो दोनों की रायदारों को सुधार करने और राजजी को कुछ लाब प्राप्त करने में सक्षम बनाने के लिए प्रोचसाहित करेगा। भूमी के समूचित सर्वेक्षण के बाद बस्ती के अनुसार बड़े भूधारकों, काश्टकारों या ग्राम समुदायों के साथ समझोता किया गया। इस विवस्था के कारण राजजी का राजस्व बढ़ा। बंगाल की अध्यक्षता को 20 प्रभागों में विभाज़त किया गया। प्रतेइक मंडल के उपर एक आयुक्त न्यूक्त किया गया। आयुक्त ने उन मामलों का भी फैसला किया जो पहले प्रांतों में अपील और सर्किट की अदालतों के नया धीशों द्वारा निपताए गये थे। उन्हें जिला मजिस्ट्रेटों और नया धीशों के कामकाज की निगरानी करने का भी अधिकार था। मामलों के विशाल बकाय के लिए अपील और सर्किट के प्रांतिय नयायले काफी हद तक जिम्मेदार थे। इन अदालतों में नयाइक प्रक्रिया का पालन, अकसर देरी और अनिश्चिताओं के परिणाम स्वरूप होता था। पनेटिक ने इन अदालतों को समाप्त कर दिया, उन्होंने मामलों की सुनवाई में देरी से बचने के लिए विभन ग्रेट की अदालतों की स्थापना की, उन्होंने आगरा में सर्वोफ चिशन्यायय आलै की स्थापना की, इस अदालत में दीवानी और फौज़दारी अ और सदर निजामत अदालत स्थापित की गई बेनिटिक ने सजा की गंभीरता को भी कम कर दिया बेनिटिक द्वारा एक व्यक्ति को चाहबुक से पीटने की प्रणाली को समाप्त कर दिया गया अब तक फारसी दरबार की भाशा रही थी जनता और न्यायधीश दोनों फारसी से अनभिग्य थे इसलिए बेनिटिक ने फारसी के स्थान पर भाशा का प्रयोग करने का आदेश दिया उच्चनययय एलो में फारसी को अंग्रेजी के रूप में अदालत की भाशा के रूप में बदल दिया गया योग भारतियों को मुनसिफ और सदर अमीन के रूप में नियुक्त किया गया था बर्मा युद्ध ने कंपनी के खजाने को नश्ट कर दिया था कमाएं और खर्च में वृद्धी के कारण कंपनी को लगभग एक करोड की कमी का सामना करना पढ़ रहा था इसलिए बेनिटिक का पहला कर्तव्य आर्थिक करण था और उनकी अर्थ्व पारिशों के अनुसार बेनिटिक ने सिविल सेवकों के उच्छ वेतन को कम कर दिया उन्होंने सिविल और सैन्ने अधिकारियों दोनों के भत्तों को कम कर दिया उन्होंने कलकता के 400 मील के भीतर सभी स्टेशन उपर 50 प्रतिशत द्वारा भट्टा को कम करने का प्रावधा किया इस उपाय के परिणाम स्वरूप वर्ष में 20,000 पाउंड की बचत प्रभावित हुई उन दिनों मद्य भारत में अफीम का उत्पादन होता था और कराची से चीन भीजा जाता था बेनेटिक ने कराची से बंबई तक व्यापार का मार्क बदल दिया जिसने कम्पनियों को करतव्यों के रूप में मुनाफे में हिस्सा दिया सारवजनिक संस्थानों और व्यक्तियों ने दीवानी के अधिक्रहण के बाद से बंगाल में मुफ्त भूमी का आनंद लिया बेनिक ने कलेक्टनों को उन लोगों के अधिकारी के बारे में पूछताच करनी का कंदन को फिर से शुरू किया बेनिक के इस कदम से कंपनी के राजस्व में भी काफी वृध्धी हुई उत्तर प्रश्चिमी प्रांतों की भूमी राजस्व निप्तान से भी अधिक राजस्व प्राप्त हुआ बेनिक ने प्रशासनिक पदों पर भारतियों को नियुक्त क गाटा प्रतिवर्ष दो करोड के आधिशेश्क में परिवर्तित हो गया। बेनेटिक की महान उपलब्धी उसका पौधिक सुधार था। 1813 के चार्टर रैक्ट ने भारत में शिक्षा के पुनरुद्धार और समवर्धन के लिए सालाना एक लाख रुपए प्रदाम किये थे। लेकिन ये धन जमा होता चला गया क्योंकि कोई उचित व्यवस्था नहीं हो सकी। बेनेटिक की आने से पहले स्कूलों और कॉलेजों में शिक्षा के माध्यम को लेकर एक बड़ा विवाद चल रहा था। क्या ये भारतिय भाषा के माध्यम से या अंग्रेजी भाषा के माध्यम से दिया जाना था। हैमन विल्सन और एच्टी प्रिंसस के नेत्रित वाले प्राच्ष विदों ने शिक्षा के माध्यम के रूप में संस्कृत, अर्भी और फार्सी के पक्ष में अपनी राय व्यक्त की। राजा राम मुहन राय जैसे भारतिय उदारवादियों द्वारा समर्थित सर चाल्स ट्रेवेलियन के नित्रत्य में अंग्रेजों ने अंग्रेजी भाषा के पक्ष में अपना विचार दिया। लॉर्ड मेकॉले परिशत के कानून सदस ने विवात को एक निश्चित आकार दिया। उनकी सिफारिशों पर निर्णा लिया गया कि जो राशी शिक्षा के लिए रखी गई थी वो भारतियों की शिक्षा पर खर्च की जानी चाहिए। और अंग्रेजी माध्यम से शिक्षा प्रदान की जानी चाहिए। मेकॉले के प्रस्तावों को बेनेटिक ने सुईकार कर लिया और 7 मार्च 1835 के एक संकल्प में सन्नेहित किया। जिसने घोशना की कि परिशद में उनका अधिपत्य इस बात का है कि ब्रिटिश सरकार की महान वस्तु को मूल निवासियों के बीच यूरोपीय साहित्य और विज्ञान को बढ़ावा देना चाहिए। भारत के और शिक्षा के उद्देश के लिए विनियोजित सभी निधी अकेले अंग्रेजी शिक्षा पर सबसे अच्छी तरह से नियोजित होंगी। अंग्रेजी शिक्षा प्रदान करने के लिए स्कूल और कॉलेज स्थापित किये गए। अंग्रेजी भाषा भी आधिकारिक भाषा बन गई और इसने भारत के लोगों को विचारों के आदान प्रदान में मदद की विल्यम बेनेटेक भारतियों में अपने सामाच एक सुधारों के लिए प्रसद्ध है सती और मानव बली की प्रणालियों के उन्मूलन से उन्होंने समाच को दो सबसे बुरे अंदविश्वासों से मुक्त किया थुगे की विवस्था के दमन से उन्होंने लोगों को उनके सबसे बुरे भाय से मुक्त किया 1834 के अंद तक थुगे सिस्टम को पूरी तरह से बंद कर दिया गया कुछ दूरस्त अतीद से सती प्रथा या विद्वा को उसके पती के अंतिम संस्कार की चिता पर जलाने से हिंदू समाज में गहरी रूर अंद विश्वास के रूप में व्याप्त है सती के रूप में स्वर्ग का आनंद लेने की गहरी इच्छा के साथ कई विद्वाओं की स्वेच्छा से उनके पतियों की अंतिम संस्कार चिता पर मृत्य हो गई लेकिन कुछ मामलों में सार्वजनी का अलोचना से बचने के लिए उन्हें अपनी इच्छा के विरुद्ध भी मारना पड़ा एक तरफ मौत का डर था, दूसरी तरफ समाज का डर था कुछ स्थानों पर अज्यानी रिष्टेदारों ने अपनी सामाजिक प्रतिष्ठा को बनाए रखने के लिए विद्वाओं को मरने के लिए मजबूर किया अमीर परिवारों की विद्वाओं के मूलिवान गहने इकठा करने के लालच के बेशर्म इरादे भी थे विद्वाओं के जीवन को बचाने के लिए इस प्रणाली को समाप्त करना चाहाया और इसलिए एक विन्यमन की खोश्टा द्वारा सती प्रणाली को समाप्त कर दिया गया राजा राम मुहन राय महान भारतिय सुधारक ने बेनेटिक के इस अग्रणी उद्यम का समर्थन किया यहाँ दक की वो बिटिश सरकार के समक्ष वैवस्था के उन्मूलन के पक्ष में इंग्लेंड से विन्यती करना चाहते थे बेनेटिक की अगली उपलब्धी पहाडी जनजातियों के बीच प्रचलित मानव बलिदान की प्रणाली का उन्मूलन था 1835 में बेनेटिक ने भारत छोड़ दिया वे अपने विबिन्न सुधारों के कारण भारत के सभी गवर्नर जनरलों में सर्वोच रैंक रखता है डॉक्टर ईश्वरी पर साथ लिखते हैं बेनेटिक की खासियत शान्ती की बुलन दिया थी उनका शासन वर्षों से पहले या इसके बाद आने वाल लोगों के विपरीत है अगर आपको हमारा ये विडियो पसंद आए तो इसे अपने दोस्तों से शेर करना ना भूलें और ऐसी ही दूसरी दिल्चस्प जानकारियों के लिए देखते रहे प्रभात एक्जैम झाल